सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel V for value में। आज हम लोग बात करने वाले हैं NYKAA के ऊपर, जिसे आप F S N e commerce venture limited के नाम से भी जानते हैं। तो आज हम जानेंगे कंपनी के फंडामेंटल्स, कंपनी के फाइनेंशियल्स, कंपनी के क्या फ्यूचर ग्रोथ हो सकते हैं, साथ ही कंपनी के क्या अपकमिंग टारगेट्स रहेंगे। तो अगर आप इस कंपनी में इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहे हैं या आप ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। So without wasting any time let's start the video. But उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करेगा। So let's move to the point. तो जैसे कि आपको पता होगा, NYKAA एक ऐसा ब्रांड बन चुका है आज के टाइम पे कि आज के टाइम पे एवरी सिंगल गर्ल इसको जानती है एज अ ब्रांडेड प्रोडक्ट। साथ ही साथ कंपनी ने काफ़ी अच्छा एक लार्ज कैप मार्केट होल्ड बना रखा है। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे 89,000 करोड़ का मार्केट कैप यहाँ पे बना रखा है, जो कि एक काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है NYKAA जैसे ब्रांड के लिए, क्योंकि अमेजोन और फ्लिपकार्ट जैसी बड़े कॉम्पिटिटिव कंपनी के आगे एक खुद का ब्रांड स्टैब्लिश करना और उसको इतने बड़े मुकाम तक पहुँचाना, ये कोई छोटी बात नहीं है, जो कि NYKAA ने ऑलरेडी कर दिखाया है। आज के टाइम पर ये अपने ब्रांड वैल्यू की वजह से ही अपने प्रॉफिट मार्जिन को काफ़ी ज़्यादा आने वाले टाइम पर इंक्रीज़ कर सकती है, जैसे ही ये अपना ऑलमोस्ट मार्केट कैप्चर कर लेगी। बट स्टिल ये अभी के टाइम पे भी ब्यूटी प्रोडक्ट्स का एक मार्केट बन के रह चुकी है। बात करें सेक्टर की ग्रोथ के बारे में तो सो, जैसे कि आप लोगों को पता होगा, जैसे जैसे लोगों की डिस्पोजेबल इनकम बढ़ती है वो इन सब प्रोडक्ट्स वगैरह पे ज़्यादा से ज़्यादा स्पेंड करने की कोशिश करते हैं, और जैसे जैसे हमारे देश की जीडीपी बढ़ रही है डिस्पोजेबल इनकम बढ़ती जा रही है। सो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे 2016 से 2020 तक अभी लगभग 12% के सीजीआर से ये रेट बढ़ रहा है। तो ये लगभग बिलियन डॉलर की एक इंडस्ट्री बनने का कैपेसिटी रखती है। तो आप खुद सोच सकते हैं कि ग्रोथ में काफ़ी ज़्यादा अभी के टाइम पे पोटेंशियल है इंडिया में। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ कि जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे एज़ कंपेयर टू इंडिया यहाँ पे लगभग एट परसेंट मार्केट शेयर जो है वो अभी के टाइम पे ऑनलाइन आया है। बट अगर बात करें हम चाइना और यूनाइटेड स्टेट की तो वहाँ पे 35 से 40 परसेंट ऑलरेडी आ चुका है। तो आप खुद सोच सकते हैं इंडिया के पास कितनी बड़ी पॉपुलेशन है, और उस पॉपुलेशन को अगर आप इंटरनेट पे ब्यूटी प्रोडक्ट्स वगैरह सेल करेंगे तो वहाँ पे NYKAA कितना ज़्यादा बड़ा प्रॉफिट अर्न कर सकती है इन अपकमिंग ईयर्स में। सो आई होप आप लोग अब तक समझ चुके होंगे कि NYKAA के पास अभी के टाइम पे कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है। देन बात करें कंपनी के कुछ इंपॉर्टेंट रेशियोज़ के बारे में। सो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं पी रेशियो लगभग चौबीस सौ उनसठ का है, डेप्ट कंपनी के ऊपर लगभग ट्वेंटी फोर करोड़ का है। इसके इक्वल में अगर आप बात करें कैश इक्विवेलेंट की तो कंपनी के पास कैश इक्विवेलेंट 192 करोड़ का है। इट मीन्स आप मान सकते हैं कि कंपनी ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है। कंपनी के प्रमोटर्स की बात करें तो लगभग 52% प्रमोटर्स की होल्डिंग है। पीबी रेशियो लगभग 14.31 का है। बात करें कंपनी के लास्ट सेल्स ग्रोथ की तो वो थोड़ा सा डाउन हुआ था, बट स्टिल वो अप ट्रेंड में आने की कोशिश कर रहा है। बट प्रॉफिट मार्जिन कंपनी ने काफ़ी अच्छे तरीके से अपने मेंटेन करे हैं। आर ओ ई इसी वजह से बढ़ रहा है और आर ओ सी ई भी बढ़ रहा है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। ऑलमोस्ट नाइन परसेंट पर आ चुका है, जो कि एक समय पे जीरो पॉइंट सेवन परसेंट था, तो ये काफ़ी अच्छी इंप्रूवमेंट है। देन बात करें कंपनी के फाइनेंशियल्स के बारे में तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे 2018 से एवरी सिंगल ईयर कंपनी ने अपने रेवेन्यू में ग्रोथ दिखाई है। अगर आप ग्रोथ के पर्सपेक्टिव से देख तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे 2018 से एवरी सिंगल ईयर कंपनी ने ग्रोथ दिखाई है। साथ ही साथ कंपनी अपने नेट इनकम में भी आप देख पा रहे होंगे जहां माइनस में जा रही थी, अब ये प्लस में जाना शुरू कर चुका है, क्योंकि उन्होंने अपने प्रॉफिट मार्जिन को काफ़ी अच्छे तरीके से मेंटेन किया। आप जैसे ही ग्रोथ पर्सपेक्टिव देखते हैं तो ये देखिए, सो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे ग्रोथ पर्सपेक्टिव में लगभग चार सौ बहत्तर परसेंट का यहाँ पे आपको ग्रोथ देखने को मिलता है, जस्ट बिकॉज क्योंकि उन्होंने अपना नेट प्रॉफिट मार्जिन बढ़ाया है। साथ ही साथ कंपनी अपने कैश फ्लो की भी लगातार इंक्रीज कर रही है, जहाँ पहले माइनस में जा रहा था या अगेन प्लस में जाना शुरू हो चुका है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। होल्डिंग्स के बारे में जैसे कि मैंने आपको बता ही दिया, लेकिन इसमें एक सबसे नेगेटिव पॉइंट मुझे ये लगा कि फॉरेन इन्वेस्टर और म्यूचुअल फंड कम है, लेकिन वो स्टिल इन्वेस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे म्यूचुअल फंड ने अपनी इन्वेस्टमेंट को बढ़ाया है। अगर हम बात करें फॉरेन इन्वेस्टर्स की तो दोनों ने अपने इन्वेस्टमेंट को बढ़ाया है, बट रिटेलर का पोर्शन स्टिल काफ़ी ज़्यादा है, जो कि एक काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव पॉइंट क्रिएट करता है in the long term investment. But still promoters ने काफ़ी अच्छी होल्डिंग बना के रखी है, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात है। जस्ट बिकॉज ऑफ दैट मैं स्टिल इस कंपनी में ट्रस्ट कर सकता हूँ in the long term investment. और कंपनी का मैनेजमेंट भी काफ़ी अच्छा है, क्योंकि एक ब्रांड वैल्यू क्रिएट करना आज के टाइम पे काफ़ी मुश्किल हो चुका है, वो भी तब जब मार्केट में अमेजोन और फ्लिपकार्ट जैसी कंपनियाँ रह चुकी है, बट NYKAA ये काम कर चुकी है। तो अगर बात करें कंपनी के ओवरऑल व्यू के बारे में तो जैसे कि देख पा रहे होंगे आप 77% एनालिस्ट ये कह रहे हैं कि आप इस कंपनी को अपने पोर्टफोलियो में जगह दे सकते हैं, बट आप किस वैल्यू में दे सकते हैं? तो अभी के टाइम पे जो अपना डाउन ट्रेंड दिखाया था ऑलमोस्ट 1200-1300 के करीब आ चुका था, ये वहाँ से अब थोड़ा सा आपको प्लस जाता हुआ दिख रहा है और ऑलमोस्ट 52% के यहाँ पे आपको ग्रोथ देखने को मिल रही है। बट स्टिल ये अपने ऑल टाइम हाई से जैसे कि देख पा रहे होंगे 27% के डाउन ट्रेंड पे चल रहा है। तो आप अभी भी इसे अपने पोर्टफोलियो में जगह दे सकते हैं for the long term investment. अगर बात करें इसके टारगेट्स के तो आपको बाय करने का सजेशन रहेगा ऑलमोस्ट 1800 टू 1850 के बीच में। टारगेट जो मैं इस कंपनी को देना चाहूँगा वो देना चाहूँगा लगभग 2300 का टारगेट वन और 2500 का टारगेट टू। टाइम ड्यूरेशन जो मैं इस कंपनी में रखूँगा रखूँगा मिनिमम टू इयर्स का। तो मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप में से कौन कंपनी में इन्वेस्टेड है और कौन नहीं है, और क्या है आपके पास ऐसी कोई कंपनी है जो कि आने वाले टाइम पे एक मल्टीबैगर साबित हो सकती है। तो प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करेगा, ताकि आपको ऐसे ही रेगुलर कंटेंट आपको इस चैनल पे प्रोवाइड होते रहे, ताकि आपको रेगुलर बेसिस पे स्टॉक मार्केट से जुड़ी कंटेंट प्रोवाइड होते रहे। सो जल्दी मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अगर आपके पास थोड़ा और समय इन्वेस्टमेंट को देने के लिए तो मेरी ये पेटीएम वाली वीडियो ज़रूर देखिएगा, जिसमें मैंने आपको काफ़ी अच्छे तरीके से पेटीएम के एनालिटिक्स समझाए हैं। सो जल्दी मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए stay safe and good bye. Thank you दोस्तों।